मनोज कुमार जी के जे स्टडी केंद्र के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। प्रधान शिक्षक परीक्षा में पूछे जाने वाले D.El.Ed से संबंधित क्वेश्चन को इस वीडियो में देखेंगे। इस चैप्टर है सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी, इससे संबंधित जितना क्वेश्चन होने वाला है उसको देखते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, पहला है कि सृजनात्मकता के जनक कौन है? इसका आंसर बी है टोरेंस। टोरेंस है सृजनात्मकता के जनक कौन है? तो टोरेंस है। इसकी व्याख्या में है कि सृजनात्मकता के जनक टोरेंस है। अगला है, अगला है अलग ढंग से कार्य करने तथा नए तरीकों का इस्तेमाल करने की योग्यता कहलाती है। अलग ढंग से कार्य करने तथा नए तरीकों का इस्तेमाल करने की योग्यता कहलाती, क्या कहलाती है? वो सृजनात्मकता कहलाती है। व्याख्या में है कि अलग ढंग से कार्य करने तथा नए तरीकों का इस्तेमाल करने की योग्यता सृजनात्मकता कहलाती है। अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो सृजनात्मक है। फिर अगला है, अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो अभी देखे हैं वह सृजनात्मक है। फिर अगला है, सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। उपरोक्त कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो यह कथन क्रो एंड क्रो के द्वारा दिया गया है। यानी सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। उपरोक्त कथन किसके द्वारा दिया गया है? तो क्रो एंड क्रो के द्वारा दिया गया है। इसके व्याख्या में है कि सृजनशीलता मौलिक परिणामों को व्यक्त करने की मानसिक क्रिया है। उक्त कथन क्रो एंड क्रो को दिया गया द्वारा दिया गया है। फिर अगला है, सृजनशील सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है। यह कथन किनका है? तो यह कथन क्रो एंड क्रो का है। फिर है सृजनशील सृजनात्मकता को डी इसके विविध सोच की अवधारणा से संबंधित माना जाता है। सृजनात्मकता को विविध सोच की अवधारणा से संबंधित माना जाता है। इसके व्याख्या है कि सृजनात्मकता का संबंध मुख्य रूप से मौलिकता या नवीनता से होता है, इसलिए सृजनात्मकता को विविध सोच की अवधारणा से संबंधित माना जाता है। नवीन विचार का सृजन, उत्पादन व मौलिक चिंतन सृजनात्मकता का आवश्यक गुण है। फिर अगला क्वेश्चन है, नवीन विचार का सृजन, उत्पादन व मौलिक चिंतन आवश्यक गुण है, तो सृजनात्मकता का आवश्यक गुण है। फिर अगला है, सृजनात्मकता की पहचान होती है। सृजनात्मकता की पहचान क्या होती है? तो है डी, नवीन परिणाम से सब है। सृजनात्मकता की पहचान होती है नवीन परिणाम से। व्याख्या में इसका है कि सृजनात्मकता की पहचान नवीन परिणाम से होती है। सृजनात्मकता शब्द सृजन शब्द से बना है, जिसका आशय नई वस्तु एवं सिद्धांतों की खोज है। अतः नवीन परिणामों से ही सृजनात्मकता की पहचान होती है। अगला है, सृजनात्मक विद्यार्थी वह है जो, सृजनात्मक विद्यार्थी वह है जो, इसका आंसर बी है, यानी पार्श्व यानी लेटरल चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है। फिर अगला क्वेश्चन है, जो इसका व्याख्या में है, जो शिक्षार्थी पार्श्व यानी लेटरल चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है वह सृजनात्मक शिक्षार्थी होता है, जबकि बुद्धिमान शिक्षार्थी को सृजनात्मक शिक्षार्थी नहीं माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अधिगमकर्ता को अधिक स्वतंत्रता देता है? तो है सृजनशीलतावाद। सृजनशीलतावाद जो है अधिगमकर्ता को अधिक स्वतंत्रता देता है। इसका व्याख्या में है कि सृजन सृजनशीलतावाद सृजनशीलतावाद अधिगमकर्ता को सीखने में अधिक स्वतंत्रता प्रदान करता है, जिससे वह नए नए प्रयोग कर सरलता से अधिगम करता है। अगला क्वेश्चन है, रूही रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है। इनमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, सृजनात्मक विचारक। अगला है, सृजन सृजनात्मक सृजनात्मक प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कुछ नया निर्मित होता है। विचार, वस्तु जिसमें पुराने तत्वों की को नवीन तरीकों से व्यवस्थित किया जाता है। नवीन सृजन किसी समस्या का समाधान प्रस्तुत करता है। रूही के गुण उसे सृजनात्मक विचारक प्रदर्शित कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, out of the box, out of the box चिंतन किससे संबंधित है? तो अपसारी चिंतन से संबंधित है। जेपी गिलफोर्ड और उनके सहयोगियों के द्वारा बुद्धि परीक्षण से संबंधित पदानुक्रमिक सिद्धांतों में एक सिद्धांत अपसारी चिंतन है, जिसके अंतर ही आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन को शामिल किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सृजनात्मकता से संबंधित है? तो वह है अपसारी चिंतन। इसका व्याख्या है, सृजनात्मकता मुख्य रूप से अपसारी यानी बहुविध चिंतन से संबंधित है, जो बालक में सृजनात्मकता के गुणों में वृद्धि करता है।
सृजनात्मकता मुख्य रूप से, सृजनात्मक जो है मुख्य रूप से क्या है? अभिसारी चिंतन, अभिसारी चिंतन से संबंधित है। अगला है, निम्नलिखित सृजनात्मकता से संबंधित नहीं है, कौन नहीं है? तो मितव्ययिता नहीं है। बाकी कौन कौन है? तो मौलिकता है, प्रवाह है, उपयोगिता है, उपयोगिता है, लेकिन मितव्ययिता नहीं है। इसका व्याख्या है कि सृजनात्मकता के अंतर्गत प्रवाह, विविधता, मौलिकता, विस्तारण एवं उपयोगिता जैसे तत्वों को परिलक्षित किया जाता है। मितव्ययिता में सृजनात्मकता से संबंधित अवयव नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में कौन शेष से भिन्न है? शेष से चार दिया हुआ ऑप्शन, उसमें से शेष से कौन भिन्न? तो विश्वसनीयता जो है भिन्न है। किन किन से? प्रवाह से, मौलिकता से, लचीलापन से। इसका अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह सृजनात्मकता के तत्वों के संबंध में सही है? तो बी इसका आंसर है। पहले प्रवाह, फिर विविधता, फिर मौलिकता, फिर विस्तारण। प्रवाह, विविधता, मौलिकता और विस्तारण है। अगला क्वेश्चन है, प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन क्या प्रतिभा के साथ संबंधित तत्व है? प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन जो है प्रतिभा के साथ संबंधित तत्व है। इसका अगला है, इसका व्याख्या में है प्रवाह पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता, संवेदनशीलता, जिज्ञासा, कल्पना, लचीलापन, खोजपरकता, विस्तृतता, नवीनता आदि गुण प्रतिभा के साथ संबंधित तत्व है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रश्न द्वारा सृजनात्मक चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है? तो इसका आंसर डी है, इसे कितने भिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है। इसका व्याख्या है कि इसे कितने भिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है। इस प्रकार के प्रश्नों द्वारा सृजनात्मक चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है। अगला है, जी वालस के अनुसार, जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण होता है। क्या होता है? वो होता है डी यानी उपक्रम होता है। सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण जो होता है उपक्रम होता है। व्याख्या में इसका जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण क्रमशः उपक्रम यानी तैयारी, फिर दूसरा में होता है उद्भवन, तीसरा में प्रबोधन और चौथा में प्रमाणीकरण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मक प्रक्रिया से संबंधित नहीं है? तो है अभिप्रेरण नहीं है। बाकी कौन कौन है? तो उद्भवन है, आयोजन है और प्रबोधन है।
फिर अगला क्वेश्चन है, सृजनात्मक समस्या समाधान की वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति अंश असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता, उसे कहते हैं उद्भवन कहते हैं। इसका व्याख्या है, उद्भवन रचनात्मक चिंतन की दूसरी अवस्था होती है। यह सुसुप्ति का समय होता है जिसमें व्यक्ति किसी भी गतिविधि में शामिल नहीं रहता है। अगला है, इसका इसका उत्सुकता परीक्षण निम्न में से किसका घटक है? उत्सुकता परीक्षण है निम्न में से किसका घटक है? तो यह सृजनात्मकता का घटक है। इसका व्याख्या है कि सृजनशील सृजनशील बालकों की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं, जैसे कल्पनाशीलता, कल्पनाशीलता हो गया, मौलिकता, संवेदनशीलता, लोचनशीलता या नमनीयता, उत्सुकता, कार्य में निष्ठा, समस्या समाधान की योग्यता, दृढ़ निश्चय। अतः स्पष्ट है कि उत्सुकता सृजनात्मकता का एक घटक है। इसका अगला क्वेश्चन है, सृजनशीलता की पहचान के लिए किसने सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किया? तो है टोरेंस ने, टोरेंस ने। इसका व्याख्या है कि सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण टोरेंस ने उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में टोरेंस सृजनात्मक परीक्षण का अनुकूलन भारत के भारत में बाकर मेहदी ने उन्नीस सौ तिहत्तर में किया, जिसे सृजनात्मक चिंतन परीक्षण कहते हैं। इसका अगला क्वेश्चन है, शिक्षण के लिए मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? तो है सृजनात्मकता के द्वारा किया जाता है। शिक्षण के लिए मानसिक उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके सुधार के लिए किया जाता है? तो है सृजनात्मकता के, के सुधार के लिए। अगला है, इसका व्याख्या में है कि मानसिक उद्वेलन प्रतिमान शिक्षण की एक तकनीक है जिसके द्वारा व्यक्तियों की सृजनात्मकता में सुधार किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे इसके बाद सृजनशीलता में भी उच्च होंगे, खाली स्थान था, तो यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे सृजनशीलता में भी उच्च होंगे। इसका व्याख्या है, सृजनशीलता का संबंध मौलिकता या नवीनता से होता है, जिसके द्वारा किसी नवीन रचना या नव विचार को प्रस्तुत किया जाता है। इसलिए शैक्षिक मनोविज्ञान की दृष्टि से कहा जाता है कि आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि लब्धि वाले बच्चे सृजनशीलता में भी उच्च होंगे।
अगला है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ए दिया हुआ है, आंसर में ए दिया हुआ है कि मेधा एवं सृजनात्मकता एक दूसरे के पर्यायवाची है, जो गलत है। बाकी सही क्या क्या है? तो एक मेधावी बालक हो सकता है सृजनात्मक न हो, ये सही है। एक सृजनात्मक बालक ऊंचे दर्जे का मेधावी हो सकता है, ये भी सही है। सृजनात्मकता का पोषण किया जा सकता है, ये भी सही है। इसका व्याख्या है कि बुद्धि और सृजनात्मकता में सकारात्मक संबंध पाया जाता है, जिसका प्रमुख लक्षण प्रबल जिज्ञासा होती है। स्पष्ट है कि मेधा एवं सृजनात्मकता एक दूसरे के पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है, बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? तो है धनात्मक सहसंबंध पाया जाता है। इसका अगला चैप्टर है शैक्षिक मूल्यांकन। शैक्षिक मूल्यांकन से संबंधित कुछ क्वेश्चन होगा, जैसे एजुकेशनल इवैल्यूएशन। तो देखते हैं इसमें, इसमें पहला क्वेश्चन है शैक्षिक, शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ है, क्या अर्थ है? तो इसका आंसर डी है, ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। शैक्षिक विकास में मूल्यांकन का अर्थ है ज्ञान क्षमता का मूल्यांकन। इसकी व्याख्या में है, विद्यार्थी द्वारा अर्जित ज्ञान एवं क्षमता संबंधी मूल्यांकन शैक्षिक विकास में मूल्यांकन कहलाता है। मूल्यांकन में ज्ञान क्षमता के साथ ही संपूर्ण शैक्षिक और मानसिक व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जाता है। अतः मूल्यांकन को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए। फिर अगला है, मूल्यांकन को खाली स्थान है, तो इसका आंसर डी है, मूल्यांकन को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए। मूल्यांकन को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक भाग होना चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन किया जाना चाहिए। मूल्यांकन किया जाना चाहिए, इसका आंसर सी है, बच्चों के सीखने के स्तर का ज्ञान होता है। मूल्यांकन किया जाना चाहिए, तो इसका आंसर में है बच्चों के सीखने के स्तर का ज्ञान होता है। मूल्यांकन करने से क्या होता है? तो मूल्यांकन करने से बच्चों के सीखने के स्तर का ज्ञान होता है कि कितना बच्चा सीख रहा है। इसका व्याख्या है, मूल्यांकन वह अवस्था होती है जिससे बालकों में सीखने की प्रवृत्तियों का शीघ्र पता चलता है, जिससे उसके स्तर का पता चलता है और विभिन्न प्रकार की कमियों की पहचान संभव होती है। इस प्रकार मूल्यांकन करके बच्चों के अधिगम संबंधी समस्याओं का निदान शीघ्र किया जा सकता है।
इसका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन के त्रिकोण का भाग नहीं है? तो शिक्षण अनु, अनुभव जो है नहीं है। बाकी है कौन कौन? तो शैक्षिक उद्देश्य है, मूल्यांकन है और अधिगम अनुभव है। इसके व्याख्या में है कि मूल्यांकन के द्वारा व्यक्तिगत विभिन्नताओं का पता चलता है। वह कक्षा का वर्गीकरण योग्यताओं के आधार पर किया जा सकता है। मूल्यांकन प्रक्रिया में तीन यानी त्रिकोण तत्व सम्मिलित है। वो त्रिकोण तत्व में तीनों कोण में क्या क्या है? तो एक में है शिक्षा के उद्देश्य है, दूसरा है अधिगम अनुभव है और तीसरा जो मूल्यांकन है। त्रिकोण में शिक्षा के उद्देश्य, अधिगम अनुभव और मूल्यांकन आता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल्यांकन का प्रकार नहीं है? तो मानक, इसका आंसर है मानक। मानक जो है मूल्यांकन का प्रकार नहीं है। बाकी है कौन कौन? बाकी है निर, निर्माणात्मक है, योगात्मक है और सीसीई है। इसका व्याख्या में है, मूल्यांकन प्रक्रिया के अंतर्गत शिक्षण में निर्धारित उद्देश्य की प्राप्ति के आधार पर पाठ्यक्रम की सार्थकता का आकलन किया जाता है। कुछ मूल्यांकन विधियां इस प्रकार है: निर्माणात्मक मूल्यांकन, योगात्मक एवं संकलनात्मक मूल्यांकन तथा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई। इसका अगला क्वेश्चन है, भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन होता है। भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन होता है क्या? सी इसका लिखित एवं मौखिक दोनों परीक्षा के माध्यम से। भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन होता है लिखित एवं मौखिक दोनों परीक्षा के माध्यम से। इसका व्याख्या है, भाषाई ज्ञान का मूल्यांकन लिखित एवं मौखिक दोनों परीक्षा के माध्यम से होता है। इसके बाद अगला है आकलन, माने आकलन क्या है? आकलन क्या है? तो इसका आंसर सी है। तो आकलन क्या है? तो सीखने में सीखने में सुधार का एक तरीका है। आकलन जो है सीखने में सुधार का एक तरीका है। इसका व्याख्या है कि आकलन एक संक्षिप्त प्रक्रिया है और मूल्यांकन एक व्यापक प्रक्रिया है। अधिगम में आकलन को सुधार का एक तरीका मानते हैं। अगला क्वेश्चन है, नैदानिक मूल्यांकन से सुनिश्चित होता है। नैदानिक मूल्यांकन से सुनिश्चित होता है, क्या सुनिश्चित होता है? इसका आंसर बी है। अनुदेशन के दौरान अधिगम में विद्यमान समस्याओं के कारणों और उनका समाधान। इसके बाद है, इसका व्याख्या में नैदानिक मूल्यांकन से अनुदेशन के दौरान अधिगम में विद्यमान समस्याओं के कारणों और उनका समाधान सुनिश्चित होता है।
निम्नलिखित में से कौन सी कार्य सूचक क्रिया भावात्मक पक्ष की नहीं है? निम्नलिखित में कौन सी कार्य सूचक क्रिया भावात्मक पक्ष की नहीं है? तो इसका फर्क करना ये नहीं है। बाकी भावात्मक पक्ष का कौन कौन है? तो स्वीकारना है, आज्ञा पालन है और प्रभाव प्रभावित करना है। फिर इसका व्याख्या में है कि भावात्मक क्षेत्र में वे उद्देश्य सम्मिलित होते हैं जिनका संबंध रुचियों, अभिरुचियों, अभिवृत्तियों, दृष्टिकोणों, मूल्यांकन, मूल्यों के परिवर्तन, संवेगों एवं सराहना व समायोजन के विकास से होता है। भावात्मक क्षेत्र का वर्गीकरण वर्ष उन्नीस में क्रथवाल, ब्लूम तथा मसीहा ने किया था, जिसको क्रथवाल और उसके सहयोगियों ने अपनी पुस्तक taxonomy of educational objectives handbook second, इसके बाद अफेक्ट क्या है, अफेक्टिव डोमेन में लिखा है। क्रथवाल व उनके सहयोगियों ब्लूम भावात्मक क्षेत्र को पांच स्तरों में विभाजित किया। वो पांच स्तर कौन कौन है? तो आग्रहण है, प्रतिक्रिया है, अनुमूल्यन है, संगठन है और स्वभावीकरण है। अगला क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम है। संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम क्या है? तो इसका संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम क्या है? इसका आंसर है, आ, इसका आंसर नहीं दिया हुआ है। हम आगे देखते हैं कहीं दिया हुआ। अगला क्वेश्चन है, ज्ञानात्मक पक्ष का प्रथम स्तर है। ज्ञानात्मक पक्ष का प्रथम स्तर क्या होता है? तो ज्ञान होता है। ज्ञानात्मक पक्ष का प्रथम स्तर ज्ञान होता है। इसका व्याख्या है कि ज्ञानात्मक पक्ष का प्रथम स्तर ज्ञान है। बी एस ब्लूम ने ज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्यों को सरल से कठिन और शिक्षण अधिगम के निम्न स्तर से शुरू करके ऊंचे स्तर तक ले जाने के दृष्टिकोण के ध्यान में रखते हुए छह वर्गों में विभाजित किया, जो इस प्रकार है: ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण तथा मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से ज्ञान संबंधी योग्यता का उच्चतम स्तर क्या है? निम्नांकित में से ज्ञान संबंधी योग्यता का उच्चतम स्तर क्या है? तो है मूल्यांकन करना। व्याख्या में है, ज्ञान संबंधी योग्यता का उच्चतम स्तर मूल्यांकन करना होता है। मूल्यांकन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अधिगम परिस्थितियों तथा अधिगम अनुभवों के लिए प्रयुक्त की जाने वाली सभी विधियों एवं प्रविधियों को की उपादेयता की जांच की जाती है।
अगला है संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है। संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है, क्या है? वो ज्ञान है। इसके व्याख्या में है कि ब्लूम के वर्गीकरण ने सीखने के तीन क्षेत्रों की पहचान की। ए है संज्ञानात्मक क्षेत्र, भावनात्मक क्षेत्र तथा मनोप्रेरणा क्षेत्र। संज्ञानात्मक क्षेत्र से अधिगम के अधिगम स्तर है ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, विश्लेषणात्मक चिंतन, संश्लेषण तथा मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रचनात्मक आकलन से संबंधित है? निम्न में से कौन सा रचनात्मक आकलन से संबंधित है? तो अब बी है, प्रश्नोत्तरी व खेल। प्रश्नोत्तरी और खेल जो है रचनात्मक आकलन से संबंधित है। व्याख्या में है इसका, प्रश्नोत्तरी और खेल रचनात्मक आकलन से संबंधित है। रचनात्मक आकलन कई तरीकों से किया जा सकता है, जैसे सामूहिक गतिविधि, विद्यार्थी साक्षात्कार, अवलोकन, प्रश्न पूछना, चर्चाएं आदि। इसके बाद अगला है, सतत व्यापक मूल्यांकन में व्यापक शब्द का अभिप्राय है। क्या है व्यापक शब्द का अभिप्राय? तो है सी, यानी ए और बी दोनों है, यानी संज्ञानात्मक होता है और सहसंज्ञानात्मक होता है। इसका व्याख्या में है कि सतत व्यापक मूल्यांकन में व्यापक शब्द से आशय संज्ञानात्मक एवं सहसंज्ञानात्मक से है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन भारत के स्कूलों में मूल्यांकन के लागू की गई एक नीति है। सीसीई सतत व्यापक मूल्यांकन में औपचारिक और योगात्मक निर्धारण का कुल मूल्य होता है। क्या होता है? क्रमशः चालीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत होता है। औपचारिक और योगात्मक निर्धारण, औपचारिक औपचारिक का होता है चालीस परसेंट और योगात्मक निर्धारण का होता है साठ प्रतिशत होता है। सीसीई यानी कंटिन्यूअस एंड कंप्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में औपचारिक और योगात्मक निर्धारण का कुल मूल्य क्रमशः चालीस प्रतिशत और साठ प्रतिशत होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? नहीं कहा जा रहा है, तो इसका आंसर सी है। यह बच्चों के धीमे, खराब व बुद्धिमान के रूप में चिन्हित करने में उपयोगी होता है, ये गलत है, तो यह गलत ही निकालना है। सही क्या क्या है? तो यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के एक अभिन्न होता है, सही है। यह विभिन्न शिक्षा क्षेत्रों में बच्चों की उपलब्धि पर केंद्रित है, ये भी सही है। इसे भारत के शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 द्वारा अनिवार्य कर दिया किया गया है, सही है।
अगला इसका व्याख्या में है सतत तथा व्यापक मूल्यांकन यानी कंटिन्यूअस एंड कंप्रिहेंसिव इवैल्यूएशन यानी सीसीई का अर्थ है छात्रों के विद्यालय आधारित मूल्यांकन की प्रणाली जिसमें छात्र के विकास के सभी पक्ष शामिल है। अगला क्वेश्चन है सतत और व्यापक मूल्यांकन, इसका इसका आंसर है बी। सतत और व्यापक मूल्यांकन सीखने को किस प्रकार अवलोकित, रिकॉर्ड और सुधारा सुधारा जाए इस पर बल देता है। यानी सतत और व्यापक मूल्यांकन सीखने की किस प्रकार अवलो, अवलोकित, रिकॉर्ड और सुधारा जाए इस पर बल देता है। व्याख्या में है सतत और व्यापक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य बच्चों के सीखने में सुधार लाना है ताकि वे प्रगति कर सके और उनका संपूर्ण विकास हो सके। सीखने सिखाने के दौरान किए गए आकलन से उनके बारे में एकत्र की गई जानकारी शिक्षक को किसी भी विषय में बच्चों की क्षमता और सीखने में कमी की पहचान करने में सहायक होती है। अगला है मूल्यांकन। मूल्यांकन योजना के अवयव क्या है? मूल्यांकन योजना के अवयव क्या है? तो इसका आंसर डी है, यानी एक दो तीन। क्या क्या है? उद्देश्य है, संसाधन है और विश्लेषण है। इसमें प्राधिकार नहीं होगा। व्याख्या में मूल्यांकन योजना के अवयव है कि अवयव कौन कौन? उद्देश्य है, संसाधन और विश्लेषण है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के मूल्यांकन में अधिगमकर्ता की कमियों एवं कठिनाइयों की पहचान पर बल दिया जाता है? तो है नैदानिक मूल्यांकन। किस प्रकार के मूल्यांकन में अधिगमकर्ता की कमियों एवं कठिनाइयों की पहचान पर बल दिया जाता है? तो है नैदानिक मूल्यांकन में। व्याख्या में है नैदानिक मूल्यांकन में अधिगमकर्ता की कमियों एवं कठिनाइयों की पहचान पर बल दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है स्थितिक पत्रक है। स्थितिक पत्रक है क्या है? तो डी इसका आंसर है मुद्दों पर बल देना एवं स्थिति का चित्रण करना। स्थितिक पत्रक है मुद्दों पर बल देना एवं स्थिति का चित्रण करना। इसका व्याख्या है, इसका व्याख्या है विभिन्न मुद्दों पर बल देने वाले साथ ही साथ स्थिति चित्रण के करने वाला पत्रक स्थितिक पत्रक कहलाता है। यानी विभिन्न मुद्दों पर बल देने वाला साथ ही साथ स्थिति चित्रण करने वाला पत्रक स्थितिक पत्रक कहलाता है। यह वर्तमान तथ्यों, डेटा और अनुसंधान साहित्य का एक महत्वपूर्ण विशेषण है। तो इस तरह से एक इस वीडियो में प्रधान शिक्षक परीक्षा में पूछे जाने वाले क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन सब था। फिर इससे आगे अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।